अरे अमीत, अच्छे ये बताओ, आज तुम कौन कौन से कॉस्चन पूछना चाते हो? डोक्टर, आज मैं आपसे वेजाईना शोत के बारे में जानना चाता हूँ ये क्या है? और इसकी ज़रूरत का पड़ती है? अमीत, योनी के अंदर किनी कारणों से शोत पैदा हो जाने को योनी शोत कहते हैं? और ये पांसे च्छे परकार के होते हैं? जैसे की भग योनिशोत और ट्राइकोमोनस योनिशोत गोनो गोकल योनिशोत यक्षिमज योनिशोत और जराजनी योनिशोत और भग योनिशोत इस पर कार का रोग बच्चों में ज़्यादा पाया जाता है बच्चों की योनी में अमलिता यानि की ऐसी डिटी का भाव रहता है इसलिए उनमें संक्रमन बड़ी जल्दी फैल जाता है इस रोग में भग की कोमल, सलेशमल, कलावी परभावित होती है इसलिए इसको भग योनी शोथ कहना अच्छा समझा जाता है जैसा कि मैं अमित तुम्हें पहले भी बता चुकी हूँ कि भग और योनी का बहुती निकट का संबंद है इसलिए जो संक्रमन योनी को रोग गरस्थ करते हैं वो भग की सलेशमल, कलाव को भी रोग गरस्थ बना देती है इसलिए किसी भी परकार की योनी शोथ की व्यवस्ता क्यों ना हो साथ में भग शोथ थोड़ी बहुत मात्रा में जरूर मिलता है इस परकार के रोग को गोनो कोकस बी कोलाइट स्टेफलो कहते हैं कोकस आधी जिवानू पैदा करते हैं ये जिवानू योनी के अंदर पहुँचकर रोग को पैदा करते हैं और इसके लक्षन है कि योनी से पूईय युक्त श्राव निकलता रहता है और कभी-कभी श्राव में खून भी शामील होता है और भग में कंडू पीड़ा और दर्त रहने लगता है इस्त्री अगर ज्यादा उमर की हो तो उसे चलने फेड़ने में तकलीफ होने लगती है और अगर कम उमर की लड़की हुई तो उसे बड़ी बेचाहनी होती है और वो दिन रात रोती, चिलाती और बिलगती रहती है वो बार बार अपना हाथ भग और योनी के उपर फेरती रहती है जो कंडू का कारण बनती है और कुछ समझदार लड़किया अपनी योनी के अंदर जलन और चुबन की शिकायत करती है भग योनी शोथ के साथ साथ अकसर मुत्र मार्ग शोथ पाया जाता है जो बालिकाई बोल सकती है या जो समझदार है वो मूत्र करते समय जलन चुबन या दर्द कावना बताती है और जो बालिकाई छोटी होती है वो मूत्र करते समय जोर जोर से चिलाने लगती है रोने लगती है जिसे मूत्र कंडू का लक्षन समझना चाहिए और कुछ बालिकाओं में अक्सर बुखार की शिकायत रहने लगती है और हां कुछ लक्षन अलग से भी मिलते हैं जैसे कि योनी का परिक्षन करने से भगोष्ट लाल और सूझे वे मिलते हैं योनी सूझ जाती है और लाल हो जाती है और उसमें से पूये योक्त श्राव निकलता हुआ दिखाई पड़ता है और संकर्मन के एक कई लक्षन नजर आने लगते हैं जैसे कि हाई बलड पेशर, दिल घबराना, सर में दर्द होना आदी ऐसे में रोगी के सारे लक्षन देखने और समझने के बाद रोगी का आसानी से उप्चार किया जा सकता है इस कारण भूच जिवानों का ज्ञान भी मिल जाता है थैंक यू सो मच दोक्टर, इतनी एहम जानकारी देगे आते रहो हमें तुम पूछने के लिए, जानकारी लेने के लिए आते सीनिर्स काम कब आये हैं? वेल्गू